हेलो एब्रीवान वेल्कम बेग टू माई चैनल आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं सूजी की फटाफट से बन जाने वाले इडली जिसे की हम इंस्टेंट बनाएंगे यह देखिए बहुत ही स्पोंजी और सॉफ्ट है यह इडली तो चलिए हम बनाना स्टार्ट कर देते ह है टेस्ट भी इसका बहुत लाज जवाब है यहां पर बनाने के लिए यह सबसे पहले में बरतन में एक बड़ी कटोरी सूजी लूँंगी अब मैं जिसे की हम रवा भी कहते हैं यहां पर मैं इसमें एक चम्मच नमक एड़ कर दूँगी इसके बाद दो बड़े चम्मच में इसमें दही डालूंगी अब दही नहीं हो तो चार्च का भी यूज़ कर सकते हैं और दही खटा भी होगा तो चलेगा अब हम इसको दिए-दिए अच्छे से मिक्स करते आएंगे और फिर हम इसमें थोड़ा सा पानी एक्स्ट्रा डालके यह देखिए इस तरीके का लिक्विट तयार कर देंगे अब हम इसको रेश्ट के लिए छोड़ देंगे यह पांस से साथ मिरिट या दस मिरिट मैक्जिमम हम इसको रख देंगे इसके बाद हम हलका-लका ओईल स्प अब यह देखिए सूजी ने हमारा साहा पानी एब्सओर लिया है अब लास्ट में हम इसमें कि इसमें नोडालेंगे पूस को अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे एक डायरेक्शन में यह देखिए अब एक चमच हम इसमें इडली मेकर में डाल देंगे ज्यादा बड़ी इडली नहीं चाहिए हमें थोड़ा थोड़ा डालेंगे ताकि फूल-फूल के बहुत बड़ी हो जाएगी यह देखिए फटा-फट हमाई इडली खाने का मन करता है तो हम तो फटा-फट बंद कर देंगे फिर 10 मिन तक हम इसको अच्छे से श्टीम होना देंगे यह 10 मिन के बाद हम इसको चेक करेंगे आप चाकू की महीं मददσε किसे चेक कर सकते हैं योओ ह इस तरीके से चेक करेंगे देखिए चिपक नहीं ताहि हमारा अच्छे से ब descider हो गया है बन गई इस् और इनको निकाल लेंगे निकाल के थोड़ी दोड़ी हम इसे ठंड़ा होने के लिए रख देंगे उसके बाद हम इडलियों को इसमें से निकालेंगे ठंड़ी होने के बाद यह अच्छे से निकल लाती है यह रेखिए पटाफट से निकल लाती है तो यह देखिए दोस्तों सारी इडली हमारे बनके तयार है जो कि बहुती सॉफ्ट और स्पॉंजी बनी है थैंक्स फॉर वाचिंग